केवल ईडी को कहना कि ये इलेक्शन ढकोसला है, उससे तो दस्तावेज मिट नहीं जाते। ये सबसे पहले जानकारी आई थी एनडीए सरकार में नहीं, उस वक्त ईडी कोई इलेक्शन ढकोसला नहीं था। फरवरी 2013 में जब सीबीआई और ईडी यूपीए के शासन में काम कर रहे थे, उस वक्त इटली में जो चेयरपर्सन थे उस कंपनी के, उनको गिरफ्तार किया गया था। उन्होंने मदद मांगी स्विट्जरलैंड की पुलिस से। स्विट्जरलैंड की पुलिस ने वहाँ रहने वाले एक व्यक्ति जिसका नाम 2013 में आया था, तो कोई चुनाव ढकोसला उस वक्त श्री नरेंद्र मोदी का नहीं था, जिसका नाम था गाइडो हस्के। हस्के का नाम बार बार इसमें आता रहा। उसकी माताजी के घर पर सर्च किया था स्विस पुलिस ने, और वहाँ काफी दस्तावेज मिले, ईमेल्स थे, डॉक्यूमेंट्स थे। तो ये कौन सा कोइंसिडेंस था कि 2013 में जो रिकवरी हुई वो भी स्विस पुलिस द्वारा कि इस ट्रांजैक्शन अगस्ता वेस्टलैंड में किस किस को पैसा मिल रहा है, उसमें भी RG, AP, FAM, ये अंग्रेजी के अल्फाबेट्स थे। सीबीआई ने भी प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन 2013 में रजिस्टर की थी। इसमें चुप्पी नहीं चल सकती कांग्रेस की। केवल सीबीआई ईडी को गाली देना नहीं चल सकता। ये 2013 का शुरू हुआ मामला है और उस मामले में, उन दोनों मामलों में इन्वेस्टिगेशन तब आगे बढ़ा जब मौजूदा सरकार ने और एजेंसीज ने कदम उठाए और क्रिश्चियन माइकल 4 दिसंबर 2018 को और एक राजीव सक्सेना 30 जनवरी 2019 को हिंदुस्तान आए यूएई से।
उनके माध्यम से भी नई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस और ओरल एविडेंस आई, उनके बयान भी हुए, एक का तो कोर्ट में भी हुआ, ये सब अखबारों में छपा हुआ है। तो ये कैसा कोइंसिडेंस है कि स्विट्जरलैंड में जो 2013 में दस्तावेज रिकवर होते हैं और जिसमें वो इनिशियल्स हैं, जो अब डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं इन्वेस्टिगेशन के दौरान इन दोनों महानुभावों के आने के बाद, ये उससे भी मेल खाते हैं।